हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल, की हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and tenth channel पे। Chapter wise 10 most repeated question, पिछले कई सालों में ऐसे क्वेश्चंस जो आपके सबसे ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, क्योंकि देखो बोर्ड्स का जब पेपर बनता है ना तो उसमें 38 क्वेश्चंस में से बहुत कम ऐसे सवाल होते हैं जो नए होते हैं। ज्यादातर सवाल उनका लगभग 70 से 80% का जो पेपर होता है वो प्रीवियस ईयर का होता है। तो हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं चैप्टर वाइज भी कराऊंगा, फुल सिलेबस भी करवाऊंगा, सब कुछ करवाऊंगा, ठीक है। तो करते हैं आज का कार्यक्रम शुरू, लेकिन आप लोगों का थोड़ा सा साथ चाहिए मुझे, है ना। बहुत मेहनत से हम लोग ये वीडियोस बना रहे हैं। थोड़ा सा अगर आप लाइक करोगे, शेयर करोगे दोस्तों के साथ, है ना, और चैनल को सब्सक्राइब करोगे अगर अभी तक नहीं किया तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। और ऐसा ही लाइक हम करते रहेंगे, कंटेंट बनाते रहेंगे आप लोगों के लिए। बाकी बढ़ते आगे चीज है, कुछ बच्चे इस वीडियो को रिकॉर्डेड देखेंगे, है ना, तो उन बच्चों के लिए आप इसको वीडियो को 1.5x पे देख सकते हो, है ना, तो ताकि आप लोगों का टाइम बच जाए और अच्छे तरीके से प्रैक्टिस भी हो जाए, ठीक है जी। चलो बहुत बेसिक तरीके से चीजों को समझाने की कोशिश करूंगा, हर एक बच्चे को चीजें समझ में आ जाए ऐसा मेरा प्रयास रहेगा, और मार्क्स भी बताता रहूंगा कि कितने मार्क्स का कौन सा सवाल है। तो ये जो चैप्टर है हम शुरुआत कर रहे हैं बेटा रियल नंबर से, इसके थोड़ी देर बाद आप लोगों के पास वीडियो आएगी पॉलिनोमियल की, वो भी देख लेना। What is the greatest possible speed at which girl can walk 95 meter and 171 meter in an exact number minutes? देखो बोला गया है क्या, मैंने अपने सेशंस में आप लोगों को बहुत बार बताया, आपके पास ऐसे वर्ड्स आएंगे, ग्रेटेस्ट आएगा, मैक्सिमम आएगा, मिनिमम आएगा, आपको इन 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 इस उलझन में नहीं फंसना है। सबसे पहली चीज आपको बस एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, जो भी दो नंबर मेरे पास दिए गए हैं मुझे इससे बड़ा नंबर निकालना है या फिर छोटा नंबर निकालना। अगर मुझे इससे बड़ा नंबर निकालना हुआ तो इस सिचुएशन में, इस केस में मैं क्या करूंगा, मैं अपना एलसीएम निकालता हूं, और अगर छोटा नंबर निकालना होगा तो इस सिचुएशन में मुझे क्या निकालना पड़ेगा बेटा, एचसीएफ निकालना पड़ेगा। क्लियर है इतनी बात? ठीक है। अब आपके पास बोला गया है दो लोग हैं, वॉक करती है एक लड़की 95 मीटर, एक है आपके पास 170 मीटर वॉक करती है। आपको यह बताना है कि उनकी मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी, ग्रेटेस्ट स्पीड कितनी होगी, है ना। दोनों की एक ही होनी चाहिए, कॉमन स्पीड होनी चाहिए, और वो कितनी होनी चाहिए। अब यार देखो, अगर मान लो वो 95 मीटर का डिस्टेंस वन मिनट में कवर करती है तो उसकी स्पीड हो जाएगी 95 मीटर पर मिनट, है ना, 95 मीटर पर मिनट। अगर वो 117 मीटर का डिस्टेंस कवर करती है एक मिनट में तो उसकी जो स्पीड होगी वो हो जाएगी 117, 171, सॉरी this is 171, 171 मीटर एक मिनट में अगर वो कवर करती है तो 171 मीटर पर मिनट हो जाएगा, है ना। अब अगर मुझे इनकी कॉमन स्पीड निकालनी है तो ऑब्वियस सी बात है यार, उनकी जो स्पीड होगी, एक ही जो स्पीड होगी, ग्रेटेस्ट पॉसिबल स्पीड जो होगी वो इससे बड़ी नहीं हो सकती है। 95 पर मिनट से ज्यादा तो वो भाग ही नहीं सकती है, क्योंकि अगर 95 मीटर पर मिनट से ज्यादा भागेगी तो एक मिनट से पहले ही पहुंच जाएगी वो, एक मिनट से पहले नहीं पहुंचाना उसको, है ना। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इन दोनों से छोटा नंबर निकालना, और छोटा नंबर जब भी निकालना होता है तो क्या करना होता है, एचसीएफ निकालना होता है। अब एचसीएफ निकालना है तो आपके पास प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, 95 है आपके पास, 95 के फैक्टर्स निकाल लो, कितना होता है, फाइव होगा, नाइनटीन फाइव नाइनटी फाइव, है ना। तो ये इसके फैक्टर्स बन गए। 171 की अगर मैं बात करूं तो 171 का फैक्टर होता है आप लोगों के पास नाइनटीन नाइन जा one seventy one, three into three ये हो जाता है। तो 19 दोनों में कॉमन है, आप लोगों के पास एचसीएफ आ गया इतना, तो एचसीएफ हो जाएगा आप लोगों के पास कितना, 19 मीटर पर मिनट। एमसीक्यू के फॉर्मेट में आप लोगों के पास आता है ये क्वेश्चन वन मार्कर। क्लियर है भैया? ठीक है, ये अगर आप लोगों को समझ में आ गया है, अगली बात करते हैं। अगला नंबर, अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया सवाल है, 2021 में आप लोगों के पास ऐसा सवाल आया है। This is competency based question guys. What is this? This is competency based question. इससे पहले वाला भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन था, वन मार्कर क्वेश्चन है। क्या कहता है ये? कह रहा है कि if A and B are co prime numbers then A की पावर थ्री एंड बी की पावर थ्री क्या होगा। अब ए और बी क्या है, को प्राइम नंबर्स है। आपको पता है को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? को प्राइम नंबर्स ऐसे नंबर्स को बोला जाता है जिनका एचसीएफ क्या होता है, जिनका एचसीएफ वन होता है, उनमें कुछ भी कॉमन ना हो। जैसे जैसे अगर मैं बात करूं तीन और चार, ये दोनों के दोनों क्या है, को प्राइम नंबर्स है। अब अगर मैं तीन की पावर तीन कर दूं और चार की पावर तीन कर दूं तो ये दोनों के दोनों नंबर जो भी मेरे पास रिजल्ट आएगा, जो भी मेरे पास रिजल्ट आएगा, तीन की पावर तीन को ऐसे लिख सकता हूं, चार की पावर चार को ऐसे लिख सकता हूं। तो क्या इनमें कोई और नंबर कॉमन आ रहा है? अभी भी इनका एचसीएफ कितना है, वन ही है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है भैया कि अगर आपके पास कोई को प्राइम नंबर्स है, आप उनका स्क्वायर कर लो, क्यूब कर लो, पावर फोर कर लो, पावर फाइव कर लो, सिक्स कर लो, सेवन कर लो, कुछ भी कर लो, आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, को प्राइम नंबर्स ही आएगा। अभी भी जो दोनों नंबर्स हैं वो क्या रहेंगे, को प्राइम नंबर्स ही रहेंगे। ठीक है, चलो बहुत सिंपल है, वन मार्कर सवाल, बहुत बढ़िया सवाल है। अगेन कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, एमसीक्यू के फॉर्मेट में। LCM of two number is 2400। दो नंबर है ए और बी, इन दोनों का अगर एलसीएम की बात की जाए, एलसीएम जो है कितना है, 2400 है। तो आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा इसका एचसीएफ।
कौन सा इसका एचसीएफ नहीं होगा? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे बच्चे, नहीं होगा, है ना। बच्चे इसको ध्यान से नहीं पढ़ते। और which of it can not be there HCF. अब इनमें से कौन सा एचसीएफ नहीं होगा? भैया ऐसा सवाल तो हमने कभी किया ही नहीं है, देखा ही नहीं है कि यार एलसीएम दे रखा और ये बताना है कि एचसीएफ कौन सा नंबर नहीं होगा। तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए, आपको एक पता होना चाहिए, ये नोट कर लो कि LCM is the multiple, LCM is the multiple of, LCM is the multiple of HCF. कोई भी आपके पास नंबर्स हो, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, छह नंबर, आठ नंबर, कितने भी नंबर हो, उनका जो एलसीएम होता है वो एचसीएफ का क्या होता है, मल्टीपल होता है। यानी कि अगर मैं तीन को, अगर मैं तीन को आठ से मल्टीप्लाई करूं, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर हंड्रेड आएगा, यानी कि इसको आठ से मल्टीप्लाई करने पे क्या मिल गया, ये मिल गया। चार सौ को छह से मल्टीप्लाई कर दूं तो कितना मिल जाएगा, छह, चौबीस सौ मिल जाएगा। यानी कि चौबीस सौ क्या है, चार सौ का मल्टीपल है। छह सौ को अगर मैं चार से मल्टीप्लाई कर दूं तो चौबीस सौ मिल जाएगा, क्योंकि मल्टीपल है। तो इसका मतलब ये भी इसका एचसीएफ हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि इसके तीन तीन एचसीएफ होंगे, ये तीनों इसके एचसीएफ हो सकते हैं। एग्जैक्ट एचसीएफ नहीं बता सकते हम, बट ये तीनों इसके एचसीएफ हो सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं पांच सौ की, पांच सौ को किसी भी मल्टी, किसी भी इंटीजर से मल्टीप्लाई कर दो, आपको चौबीस सौ नहीं मिलेगा। पता कैसे चलेगा? चौबीस सौ को मैं डिवाइड कर देता हूं किससे, पांच सौ से, तो देखो पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है, बाकी के नंबर पूरे डिविजिबल होंगे। तो इसका मतलब क्या है, पांच सौ इसका एचसीएफ नहीं हो सकता कभी भी। बाकी के नंबर पॉसिबल है बट पांच सौ नहीं होगा भैया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते है ना, बहुत बढ़िया बढ़िया से सवाल है गाइस। फिर दोबारा से गाइस आप लोगों के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, make sure download daily hand written notes. और एक और लिंक है, एक और लिंक है, एक और लिंक है आप लोगों के पास एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो एक मैंने पीडीएफ बनाया है, उसमें मैंने एनसीईआरटी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क कर दिया है, जो दूसरा वाला लिंक है। मेक श्योर कि आप लोग वहां से एनसीईआरटी के हर एक चैप्टर के एक्सरसाइज के उन क्वेश्चंस को तो जरूर करना, देख लेना कौन-कौन से सवाल हैं, वो सारे सवाल आप जरूर करना, ठीक है। असर्शन रीजन सवाल है, क्या कहता है ये? ये कहता है कि असर्शन और रीजन यहां पे है आपके पास। असर्शन क्या कहता है कि आपके पास ये नंबर दिया गया है, क्या ये दोनों के दोनों कॉम्पोजिट नंबर है, ऐसा वो बोल रहा है। तो चलो देखते हैं कि क्या ये नंबर्स कॉम्पोजिट नंबर है, सात इंटू तेरह इंटू ग्यारह प्लस ग्यारह, ठीक है। क्या ये कॉम्पोजिट नंबर है? अगर मैं यहां और यहां से ग्यारह कॉमन ले लूं तो आपके पास बचेगा सात इंटू तेरह प्लस एक, है ना, तो ये हो जाएगा ग्यारह, थर्टीन सेवन जा नाइनटी वन होता है और प्लस वन, तो ये हो जाएगा ग्यारह इंटू नाइनटी टू।
ये बच गया आपके पास। अब देखो, ये जो भी नंबर होगा, ये जो भी नंबर होगा, इसका एक फैक्टर वन होगा। ये वन हर किसी नंबर का फैक्टर वन तो होता ही होता है, और जो ये पूरा का पूरा मल्टीप्लाई करके ऐड करके आंसर आएगा वो भी होगा। तो इसका फैक्टर ये भी होगा और ये नंबर जो जो भी इसका मतलब सॉल्व करके जो भी नंबर आएगा वो भी इसका फैक्टर होगा। लेकिन यहाँ पे आपको दिख रहा है ग्यारह से भी ये डिविजिबल होगा और 92 से भी डिविजिबल होगा। इसका मतलब क्या है, इसके दो से ज्यादा फैक्टर हैं, दो से ज्यादा फैक्टर हैं, और किसी भी नंबर के अगर दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं तो वो नंबर कहलाता है कॉम्पोजिट नंबर। तो ये दोनों के दोनों नंबर जब आप सॉल्व करोगे, देखो यहाँ पे तीन कॉमन लेके देखोगे तो ये दोनों के दोनों नंबर जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास वो कॉम्पोजिट नंबर होते हैं। कॉम्पोजिट नंबर दोनों के दोनों कॉम्पोजिट। अब यहाँ पे कुछ और बोला गया रीजन में क्या, कि क्या ये भी आपके पास कॉम्पोजिट नंबर नहीं है, is not a composite number. तो देखो अगर मैं इसको 12 को देखूँ तो चार इंटू तीन में ब्रेक कर सकते हो, है ना, सॉल्व करोगे तो आपके पास चार कॉमन आ जाएगा, तो फिर दोबारा से ये नंबर भी क्या हो जाएगा आपके पास, कॉम्पोजिट नंबर होगा। तो इसका मतलब ये भी कॉम्पोजिट नंबर है, रीजन भी सही है, असर्शन भी सही है, लेकिन क्या ये इसको एक्सप्लेन कर पा रहा है? नहीं, ये तो तीनों की दोनों के दोनों अलग अलग स्टेटमेंट्स हैं, दोनों सही है लेकिन दोनों एक दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर है सी कैसे होगा, सी है क्या, assertion is true but reason is false. नहीं नहीं भाई, अच्छा हाँ रीजन फॉल्स हो गया गाइस, रीजन फॉल्स हो गया, हाँ is not a composite number, but ये तो कॉम्पोजिट नंबर है ना। हाँ तो यही आपको फंसना नहीं है क्वेश्चंस में, है ना, जब भी आप एग्जाम में क्वेश्चन करोगे तो उसमें फंसना नहीं है, स्टेटमेंट को ढंग से पढ़ लेना। अगला सवाल, अगला सवाल आप लोगों के पास क्या है, कहता है कि ये असर्शन है कि HCF of this and this and LCM of this and this. अच्छा ये यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोगों को बोला गया है क्या कि एचसीएफ ये दो नंबर्स का, कौन से दो नंबर का, three three six and fifty four, इन दोनों का एचसीएफ आपको दिया गया है छह और इन दोनों का एलसीएम आपको दिया गया है कितना, LCM of three three six and fifty four, इन दोनों का एलसीएम आपको दिया गया है कितना, तीन हजार, तीन हजार। अब आपसे क्या बोला गया, <coughs> आपसे ये बोला गया है क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो आपको पता है बेटा product of two numbers, product of two numbers sorry 54 is equals to LCM into HCF. HCF मैंने रख दिया 6, एलसीएम निकाल के देखते हैं क्या ये सही है या गलत है, या फिर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लो सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। 6 से अगर मैं इसको कट करूं, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो fifty four into फिफ्टी सिक्स आ गया आपके पास, ठीक है। अब देखो कभी भी अगर आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है, ऐसा कोई सवाल आता है जिसमें आपके पास ऐसे दो नंबर्स आ जाते हैं, ठीक है ना, तो क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, लास्ट में क्या आना चाहिए आपके पास, फोर आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे यूनिट डिजिट कितनी है आपके पास, फोर। तो आपको पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, यहीं से मुझे पता चल गया असर्शन गलत है, क्योंकि एलसीएम क्या आना चाहिए, एलसीएम जो भी इनका मल्टीपल होगा इसका यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, फोर, लेकिन यहाँ पे कितना दे रखा है आपको, जीरो, तो इसका मतलब असर्शन गलत है। अब अगर असर्शन गलत है, असर्शन अगर गलत है तो फिर आपको बाकी का दूसरा ऑप्शन चेक करने की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे असर्शन ट्रू होता है, यहाँ पे भी असर्शन ट्रू होता है, यहाँ पे भी असर्शन ट्रू है, सिर्फ यही इकलौती ऐसी स्टेटमेंट है जहां पे असर्शन फॉल्स बोला गया है। अगर असर्शन गलत है तो रीजन ऑटोमेटिकली ट्रू होगा ही होगा आपका, क्या भैया, तो इस तरीके से करना है। चलो अब आपके पास ये जितने भी टॉप टेन PYQs most repeated questions में करवा रहा हूं, तो इसमें आपके हर एक टाइप के सवाल कवर होंगे। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस भी होगा, एमसीक्यू भी होगा, असर्शन रीजन भी होगा, केस स्टडी भी होगा, टू मार्कर भी होगा, थ्री मार्कर भी होगा, फाइव मार्कर भी होगा, हर एक टाइप का सवाल होगा, है ना। तो दस सवाल बेमिसाल है ये, ठीक है जी। चलो read the following answer and questions. देखो आपके पास ये एक बहुत लंबी चौड़ी सी स्टेटमेंट दी गई, केस स्टडी सवाल है। मुझे कुछ कुछ पूरा अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, लेकिन जितना मुझे देख के समझ में आ रहा है, the number of participants Hindi, English and mathematics are 60, 84 and 108। तो कह रहे हैं क्या, आप पढ़ लेना एक बारी इसको, है ना, फटाफट से। कोई मतलब अगर आ, कोई ऑर्गेनाइजेशन थी, उसने कुछ लोगों को बुलाया होगा, एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी, तो जिसमें मैथ्स के कितने, आ, हिंदी के कितने 60 लोग आए थे, है ना, इंग्लिश के कितने लोग आए थे, 84 आए थे, और मैथ्स के कितने लोग आए थे बेटा, मैथ्स के आए हैं 108 लोग आए। अब इसके बेसिस पे वो आपसे कुछ सवाल पूछेगा, जैसे ये पूछा गया है, इनको किसी रूम में बिठाना I guess, in each room same number of participants are to be seated and all of being the same subject, hence maximum number of participants that can accommodate in a room. देखो हिंदी के आपके पास कितने थे, 60 थे, इंग्लिश के आपके पास कितने थे, 84 थे, और मैथ्स के आपके पास कितने लोग थे, 108 लोग थे। अब इन तीनों लोगों को, इन तीनों लोगों को कुछ रूम्स में बिठाया गया है, है ना। तो आपको ये बताना है, मान लो ये पहला रूम है, ये दूसरा रूम है, ये तीसरा रूम है, ये चौथा रूम है। एक रूम में एक सब्जेक्ट के लोग होंगे, ईच सब्जेक्ट के, वरना फिर लड़ाई हो जाएगी ना, है ना। इसमें अगर मैथ्स वाले तो सारे के सारे मैथ्स वाले होंगे, इसमें अगर इंग्लिश वाले होंगे तो सारे के सारे इंग्लिश वाले होंगे, है ना। इसमें अगर साइंस वाले होंगे तो सारे, और सब में इक्वल नंबर ऑफ लोग होने चाहिए, सब में इक्वल नंबर ऑफ लोग होने चाहिए। तो ये जो इक्वल नंबर ऑफ पर्सन होंगे, अब आप सोचो, खुद सोचो, यार 60 लोग हैं हिंदी के, क्या एक कमरे में 60 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं? क्या एक कमरे में 60 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं? आप बोलोगे सर अगर मैं 61 लोगों को यहां पे बिठा दूं तो 60 तो चलो हिंदी के हो गए, एक ही कमरे में आ गए, लेकिन अगर जो एक होगा वो इंग्लिश का आएगा या मैथ्स का आएगा फिर तो वो गड़बड़ हो जाएगा ना, क्योंकि हमें तो एक ही प्रकार के लोगों को बिठाना है वहां पे। तो इसका मतलब क्या है, 60 से ज्यादा आप लोग एक कमरे में नहीं बिठा पाओगे। अब अगर आप एक कमरे में 60 से ज्यादा लोग नहीं बिठा पाओगे तो आपको यहां से समझ में आ गया कि बड़ा नंबर नहीं निकालना है, छोटा नंबर निकालना है। 60 से कम लोग आप बिठा सकते हो एक कमरे में, ठीक है। चलो छोटा नंबर निकालना है तो क्या करना होता है, एचसीएफ निकालना होता है, तो एचसीएफ निकाल लो, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। बस करना कैसे एग्जाम में, प्राइम फैक्टर्स ऑफ, ढक्कनवा निकल गया इसका तो, prime factors of 60, prime factors of 84, prime factors of 108। मैं इनका प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूं कि इनका प्राइम फैक्टराइजेशन किस तरीके से होगा। मैं इसलिए नहीं कर रहा हूं, आपका टाइम वेस्ट होगा, है ना। तो इस तरीके से आप इसके सीधे सीधे प्राइम फैक्टर्स निकाल सकते हो, इसके प्राइम फैक्टर्स आप इस तरीके से निकाल सकते हो, इसके प्राइम फैक्टर्स आप इस तरीके से निकाल सकते हो। अब अगर बात करें एचसीएफ की तो देखो कॉमन क्या क्या है, ये कॉमन है, ये भी कॉमन है और ये भी कॉमन है, तो दो इंटू दो इंटू तीन ये कॉमन है, तो इनका मल्टीप्लाई कराओगे कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा। ठीक है भाई, क्लियर। चलो ये चीज। अब अगला पार्ट आप लोगों से पूछा गया, what is the minimum number of rooms required during the event. पूरे इवेंट के लिए, पूरे इवेंट के लिए कम से कम कितने रूम्स की रिक्वायरमेंट होगी, पूरे इवेंट के लिए कम से कम कितने रूम्स की रिक्वायरमेंट होगी। अब मान लो let the total number of rooms, let the total number of rooms, जो टोटल नंबर ऑफ रूम्स है ना बेटा वो कितने हैं, एक्स है। अब ध्यान से देखो, एक रूम में, एक रूम में कितने लोग बैठे हैं, 12 लोग बैठे हैं, है ना। अभी एचसीएफ से निकाला तो इसका मतलब क्या, एक रूम में 12 लोग बैठे हैं, ढक्कन को फेंक ही दो। तो एक्स रूम्स में, एक्स रूम्स में कितने लोग होंगे बेटा, 12 इंटू एक्स हो जाएगा, 12 इंटू एक्स हो जाएगा, 12 इंटू एक्स हो जाएगा। ये टोटल नंबर ऑफ रूम्स, मतलब एक्स रूम में कितने लोग बैठेंगे, 12 इंटू एक्स होगा, और ये किसके बराबर होगा, total number of, total number of person, जितने भी टोटल लोग होंगे उसके बराबर होगा, उसके बराबर होगा। अब टोटल लोग कितने हैं, टोटल लोग कितने हैं, तो ये 12 एक्स किसके बराबर होगा, 60 हिंदी वाले थे, 84 इंग्लिश वाले थे, प्लस 108 मैथ्स वाले थे। तो 12x जो होगा किसके बराबर होगा बेटा, आठ और चार बारह, एक सौ बारह हो जाएगा। एक सौ बारह में ये अस्सी ऐड करूंगा तो वन नाइन्टी फोर हो जाएगा और टू फिफ्टी फोर आ जाएगा शायद, जहां तक मेरा गणित कहता है। बारह से कट करो, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, टू फिफ्टी टू होगा शायद, हाँ बावन आएगा ना, एट्टी फोर नहीं आएगा, हाँ है ना। तो वन और टू बचेगा ट्वेंटी वन। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, ट्वेंटी वन। यानी कि टोटल कितने रूम्स की रिक्वायरमेंट लगेगी आपको, इक्कीस कमरे लगेंगे, इक्कीस कमरे, इक्कीस कमरे। अगर आप इंडिविजुअल भी निकालना चाहते हो ना तो वो भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। अब वो दिमाग लगाओ कैसे निकालोगे, ठीक है जी। चलो ये हो गया हमारे पास, ठीक। चलो find the product of HCF and LCM of these three numbers. आपके पास ये तीन नंबर्स हैं, इनका आपने एचसीएफ निकाला, एचसीएफ इनका कितना आया था, बारह आया था। अब आप क्या करोगे, इनका एलसीएम भी निकाल लो, वही प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। एलसीएम मैं निकाल के दिखा देता हूं आपको कितना आएगा इनका एलसीएम। ओह, इन्होंने किया नहीं है, तो यहीं पे इसका अगर मैं फैक्टराइजेशन दिखाऊं आपको जो यहाँ पे, तो एलसीएम में क्या करते हैं हम, सबसे पहले तो इनकी जो पावर्स है वो आप लिख लो, इनकी जो पावर्स हैं वो आप लिख लो, टू की पावर टू, थ्री की पावर वन, फाइव की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर वन, सेवन की पावर वन, टू की पावर टू, थ्री की पावर थ्री। तो एलसीएम की अगर मैं बात करूं, एलसीएम की अगर मैं बात करूं तो कितना हो जाएगा, दो इंटू तीन इंटू पांच इंटू सात। दो की पावर कितनी है, दो है, तीन की पावर कितनी है, तीन है, पांच की पावर एक, सात की पावर एक, चार, थर्टी फाइव। मल्टीप्लाई कर दो इनको, मल्टीप्लाई कर दो इनको, तो आपके पास एलसीएम आ जाएगा। इसका जो एलसीएम है कितना है, थ्री सेवन एट जीरो। इसका जो एलसीएम है कितना है, थ्री सेवन एट जीरो। अब उसने बोला है कि इनका मल्टीप्लाई निकाल दो, LCM into HCF, LCM into HCF निकाल दो, तो आप मल्टीप्लाई करा देना थ्री सेवन एट जीरो को बारह से मल्टीप्लाई करा देना, कुछ नहीं करना है, बारह से मल्टीप्लाई करा दो बस इसको, है ना। तो मतलब मैं करवाऊं या फिर मतलब कर लोगे, कर लोगे भाई, है ना। एक चीज और याद रखना, यहां पे वो बताना चाहता है आपको, अगर आपके पास तीन नंबर हैं तो इन तीनों नंबर का, ये क्वेश्चन भी पूछ लेता वो कई बार, इन तीनों का जो एलसीएम इंटू एचसीएफ होता है, एलसीएम इंटू एचसीएफ होता है, वो कभी भी इसके प्रोडक्ट के इक्वल नहीं होता है, वो कभी भी इसके प्रोडक्ट के इक्वल नहीं होता है। दो नंबर के केसेस में ये वैलिड है, बट तीन नंबर में ये बिल्कुल भी वैलिड नहीं है, तो ध्यान रखना भाई इस चीज का, ठीक है। चल बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है गाइस, बहुत बढ़िया केस स्टडी। आपके पास दो मार्क्स, सॉरी चार मार्क्स का आता है, तीन मार्क्स का ये सवाल है और बोर्ड्स में ऐसा सवाल आप लोगों के पास इस साल गारंटेड आने वाला है, गारंटेड आएगा ये वाला सवाल इस टाइप का। समझो क्या कह रहे हैं, find all the pair of positive integers whose sum is 91 and HCF is 13। कह रहे हैं कि आपको वो सभी पेयर निकालने हैं, ऐसे नंबर्स बताने हैं जिनका सम, ऐसे दो नंबर्स जिनका सम 91 हो, पेयर का मतलब होता है दो नंबर, ऐसे दो नंबर जिनका सम 91 हो और जिनका एचसीएफ कितना हो, 13 हो। So let the two numbers, let the two number be A and B. दो नंबर्स मैंने क्या मान लिए, ए और बी मान लिए। अब ए की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी बेटा, 13x होगी, एंड बी की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी बेटा, 13y हो जाएगी। क्यों ऐसा होता है उसको समझो, क्यों ऐसा होता है उसको समझो। देखो कोई भी नंबर हो, कोई भी नंबर हो, जैसे मान लो 15 और 24 है, 15 को अगर मैं करता हूं 5 इंटू थ्री होता है, 24 को करूंगा तो 2 into two into two into three होता है। तो इन दोनों का एचसीएफ क्या है, 3 है। इन दोनों का एचसीएफ क्या है, 3 है। तो 15 को मैं ऐसे लिख सकता हूं एचसीएफ इंटू 5, और 24 को मैं ऐसे लिख सकता हूं HCF into two into two into two आठ। वही चीज की है। ए को मैंने लिख दिया क्या, 13 इंटू एचसीएफ, और सॉरी सॉरी एचसीएफ इंटू, हमें नहीं पता कुछ भी हो सकता है। बी को मैंने लिख दिया है 13 इंटू यानी कि एचसीएफ इंटू समथिंग, तो वही चीज लिखी है। अब ये जो बाकी के दो नंबर बचे हुए हैं आपके पास, ये x है और ये y है, ये जो बाकी के दोनों नंबर बचे हुए हैं आपके पास, यहां से आपको एक आइडिया मिल गया है कि x and y are co prime number. ये क्या है आपके पास, को प्राइम नंबर्स हैं। क्या है ये, को प्राइम नंबर्स है, co prime numbers. Co prime numbers यानी कि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं आना चाहिए, जितना कॉमन था वो एचसीएफ निकाल दिया है, है ना। अब इनमें कुछ भी कॉमन नहीं आना चाहिए। फंडा समझ में आया? फंडा समझ में आया? बिल्कुल आया। तो यहां से मुझे एक चीज और पता चली है कि x और y को प्राइम नंबर्स हैं, ये हमारे पास ये है। अब क्वेश्चन में उसने बोला था इन दोनों नंबर्स का a और b का जो सम है कितना है, 91 है। तो 13 कॉमन ले लो, x प्लस वाई कितना हो जाएगा, 91 आ जाएगा। कभी कभी हम ये मल्टीप्लाई में भी कर लेते हैं, जैसे मैंने पांच सवाल बेमिसाल में करवाया था, ये प्रोडक्ट में भी दे देता है। तो इस टाइप के सवाल आपके पास आएंगे, ठीक है। तो x प्लस वाई कितना आ गया आपके पास, सात आ गया, सात आ गया, सात आ गया। अब अगर ये आपके पास सात आ गया है बेटा, लेके प्रभु का नाम, ठीक है, आपको पेयर्स बनाने हैं। कैसे बनाओ, कौन से दो नंबर्स का सम सात होगा वो पता लगाना है। अगर मैं x को वन मान लूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, छह आ जाएगी, तभी तो इन दोनों का सम सात होगा। अगर मैं x को टू मान लूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, पांच आ जाएगी। अगर मैं x को थ्री मान लूं बेटा तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार आ गई। अगर मैं x को चार मान लूं बेटा तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। अगर मैं x को बेटा पांच मान लूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। X को अगर मैं छह मान लूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। और x को मैं जीरो नहीं ले सकता हूं, x को जीरो नहीं ले सकता हूं। जीरो क्यों नहीं ले सकता हूं, क्योंकि उसने बोला है पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर्स। तो अगर x की जगह पे जीरो रखेंगे तो a तो जीरो हो जाएगा, तो जीरो नहीं ले सकता। तो x को वन, y, x को टू और x को थ्री रख सकता हूं। ये पेयर बने, इसके अलावा और कोई पेयर नहीं बनेगा। नीचे वाला अगर आप देखोगे ना तो वही सेम चीज रिपीट हो रही है, रिवर्स हो जाएंगे बस वो नंबर्स, नंबर्स क्या हो जाएंगे, रिवर्स हो जाएंगे। तो आपको बस ये तीन पेयर देखने। अब हमने बात की थी कि x और y को प्राइम नंबर्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए, को प्राइम नंबर्स। क्या वन और सिक्स को प्राइम है? बिल्कुल को प्राइम है। क्या टू और फाइव को प्राइम है? बिल्कुल को प्राइम है। क्या थ्री और फोर को प्राइम है? बिल्कुल को प्राइम है भाई। तो अब आपको ये तीनों वैल्यूज कंसीडर करनी पड़ेंगी। कहीं कहीं पे क्या होता है कि ये को प्राइम नहीं आते, जैसे टू और फोर आ जाता है, टू और फोर दोनों को प्राइम नहीं है क्योंकि उनका एचसीएफ दो होता है, तो वो वाली वैल्यू आप नेग्लेक्ट कर दोगे उस केस में। बस अब ए और बी की वैल्यू निकालनी थी आपने। तो ए कितना था आपके पास, थर्टीन एक्स, तो पहला नंबर हो जाएगा वन अगर सब्सटीट्यूट करूंगा, बी की वैल्यू कितनी, छह सब्सटीट्यूट करूंगा तो थर्टीन सिक्स सेवेंटी टू होता है। दूसरा पेयर बन जाएगा ए की वैल्यू कितनी, एक्स की जगह पे टू, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, बी की वैल्यू थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव होता है शायद। ए की वैल्यू अगर मैं थ्री सब्सटीट्यूट, एक्स की वैल्यू थ्री सब्सटीट्यूट करूंगा तो थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, बी की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फोर्टी टू। ये तीन पेयर हैं जिनका सम अगर आप करोगे तो नाइन्टी वन होगा, thirteen six seventy eight, sorry twelve six seventy two, जिनका सम नाइन्टी वन होगा और प्रोडक्ट इनका कितना होगा आप लोगों के पास, फिफ्टी टू। हाँ प्रोडक्ट सॉरी सम कितना होगा, नाइन्टी वन होगा और इनका सबका एचसीएफ कितना होगा, थर्टीन होगा। ठीक है, तो thirteen seventy eight, twenty six, thirty nine, fifty two. ठीक है जी, चलो तीन मार्क्स का सवाल था। अब एक और तीन मार्क्स का सवाल आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार से आएगा। कभी कभार वो दो मार्क्स का भी दे देता है इस क्वेश्चन को, prove that root five is an irrational number. अब आप लोगों को इसको इरेशनल नंबर प्रूव करना है, है ना, तो आप लोगों को पता है इसको इरेशनल नंबर कैसे प्रूव करना है। मैं इस क्वेश्चन को नहीं करवाऊंगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को ये सवाल आता है, जिसको नहीं आता है तो उसने पूरे साल भर कुछ नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि ये सबसे बेसिक सवाल है हमारे पूरे के पूरे चैप्टर वन का। तो मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूंगा, बचाना चाहूंगा ताकि आप लोग उसको यूटिलाइज करो। तो इसको तो जरूर करना भाई, ये आएगा, ये लिख के ले लो मेरे से, ऐसा सवाल आप लोगों के पास आएगा ही आएगा। अब यहां पे कुछ कंफ्यूजन होती है, कुछ कंफ्यूजन क्या होती है कि भैया अगर हमें टू माइनस रूट थ्री दे दे, इसको इरेशनल नंबर प्रूफ करना है, कैसे करेंगे? क्या हमें रूट थ्री को अलग से इरेशनल प्रूफ करना पड़ेगा? तो हाँ बेटा, अगर ये सवाल आपके पास तीन मार्क्स का आएगा तो यस, आपको इसको इरेशनल प्रूफ करना पड़ेगा। अगर ये सवाल आपके पास दो मार्क्स का आएगा और आपको ये गिवन नहीं है, अगर ये गिवन नहीं है कि आपके पास ये इरेशनल नंबर है, तो भी आपको रूट थ्री को इरेशनल प्रूफ करना पड़ेगा, तो भी आपको रूट थ्री को इरेशनल प्रूफ करना पड़ेगा। और कई बार वो तीन मार्क्स में गिवन दे देता है कि ये रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है। मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप उस टाइम पे भी उसको इरेशनल नंबर प्रूफ करो, ठीक है। बाकी नहीं भी करोगे तो भी शायद चल जाएगा, ठीक है जी। ठीक है जी, चलो आ जाओ आ जाओ, ठीक है। ये आप कर लोगे कैसे करना है, है ना, तो उसमें टाइम वेस्ट नहीं करते। अब आ जाओ जी, <coughs> पांच मार्क्स का एक सवाल है, क्या कहता है? कह रहा है ग्रो मोर प्लांटेशन हैव, फिर दोबारा से केस स्टडी जैसा मुझे लग रहा है, बट केस स्टडी नहीं है ये, कुछ मतलब दो पार्ट्स में इसमें कुछ पूछा गया है कि there are required to plant 84 trees in smaller field and three two thirty one trees in the larger field. Both field the trees will be planted in the same number of rows but in different number of columns. ठीक है, अच्छा आ, ठीक है, what is the most number of rows that can be planted. चलो मुझे तो सवाल समझ में आ गया, मैं समझा देता हूं। देखो दो फील्ड है, दो फील्ड है, एक स्मॉल फील्ड है जिसमें आप लोगों को कितने पेड़ लगाने हैं, 84 ट्रीज लगाने हैं, और एक क्या है, लार्ज फील्ड है, बड़ा वाला फील्ड है, इसमें आप लोगों को कितने लगाने हैं, 231 ट्रीज लगाने हैं। स्मॉल फील्ड में आप लोगों को 84 ट्रीज लगाने हैं और लार्ज फील्ड में आप लोगों को इतने ट्रीज लगाने हैं। अब इनको कुछ रोज और कॉलम्स में लगाने, कॉलम्स में लगाने, कॉलम्स में आपको क्या लगाने हैं, कुछ फील्ड ये लगाने हैं, ठीक है, रोज में और कॉलम्स में आपको कुछ ये लगाने हैं। अब एक रो में, एक रो में सेम नंबर ऑफ ट्री होने चाहिए, सेम नंबर ऑफ ट्री होने चाहिए, सेम नंबर ऑफ ट्री होने चाहिए। तो यार ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, एक रो में क्या मैं 84 से ज्यादा ट्रीज लगा सकता हूं? एक रो में क्या मैं 84 से ज्यादा ट्रीज लगा सकता हूं? बोलो हाँ या ना। तो आप बोलोगे ना। एक रो में अगर आप, आपके पास 84 ट्रीज है तो क्या आप 84 से ज्यादा लगा सकते हो एक रो में? नहीं लगा सकते हो, पेड़ ही नहीं है उतने। तो इसका मतलब क्या है, एक रो में जो हम लगाएंगे वो कम ट्रीज लगाएंगे। अगेन छोटा नंबर, छोटा नंबर मतलब एचसीएफ। तो पहला वाला तो सॉर्टेड है, मुझे क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। बहुत सारे लोग ये मोस्ट, मैक्सिमम, मिनिमम के पीछे भागते हैं, मत भागना, मैं पहले ही बता रहा हूं, क्योंकि एक सवाल ऐसा आता है जिंदगी में जिसमें लिखा होगा मैक्सिमम बट निकालना होगा उसमें एलसीएम, तो फिर हो जाएगा बराबर। ठीक है, चलो तो एलसीएम निकाल लेना है, और सॉरी एचसीएफ निकाल लेना दोनों का, मैं नहीं निकालूंगा, खुद थोड़ा मेहनत करो, है ना, क्योंकि maths is all about your practice. Maths तुम बस जो क्वेश्चन मैं साथ के साथ करवा रहा हूं, दिखा रहा हूं, उसको खुद से सॉल्व करो, वीडियो को पॉज करो, खुद से सॉल्व करो, हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होता है तो सॉल्यूशन देख लो उसका, है ना, क्योंकि मैं करवाऊंगा, मैं करूंगा उसमें और तुम करोगे तो दोनों में फर्क है। तुम्हारा करना जरूरी है, मेरा करना जरूरी नहीं है। बाकी मैं तुम्हें दिखा रहा हूं कि कैसे इसके फैक्टर्स होंगे ताकि आप लोग मैच कर सको। तो ये इसके फैक्टर्स हो गए, तो दोनों का एचसीएफ आ जाएगा 21। तो यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ रोज कितने हो जाएंगे आपके पास, 21 रोज हो जाएंगे। तो पहले वाले का आंसर आ जाएगा कितने रोज होंगे टोटल, 21 रोज हो जाएंगे जिसमें वो पेड़ लगेंगे। अब क्या कह रहे हैं, if the trees are planted in the same rows obtained in part 1, how many columns will each field have. देखो हर एक फील्ड के, स्मॉल वाले फील्ड के और लार्ज वाले फील्ड के आपको कॉलम बताने, कितने कॉलम बनेंगे। अब देखो समझो एक रो में कितने हैं, आ, अच्छा एक ये नहीं निकाला क्या हमने, ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, हाँ। तो अब आप लोगों के पास क्या है, आप लोगों को पता चल गया टोटल रोज कितने हैं, इतने हैं। स्मॉल फील्ड में कितने पेड़ हैं टोटल, 84 ट्रीज हैं, 84 ट्रीज हैं। अब एक रो, दो रो, तीन रो, इस तरीके से वो लगे होंगे, है ना, इस तरीके से वो लगे होंगे। अब आपको अगर ये निकालना है नंबर ऑफ ट्रीज कितने हैं एक रो में, एक रो में कितने ट्रीज हैं, जैसे ये ट्री है तो इन ट्रीज को अरेंज किया गया है किसमें, कॉलम्स में अरेंज किया गया है, मान लो ऐसे। तो एक रो में कितने ट्री हैं उतने ही आपके नंबर ऑफ कॉलम्स आ जाएंगे। तो एक रो में कितने ट्री हो जाएंगे बेटा, जितने टोटल नंबर ऑफ ट्री है उसको नंबर ऑफ रोज से डिवाइड कर दो तो आपके पास आ जाएंगे चार। तो एक रो में कितने ट्रीज हैं, चार ट्रीज हैं, यानी कि चार कॉलम्स बनेंगे आपके।
ठीक है, उसी तरीके से लार्ज वाले का निकाल लो आप, 231 है, 231 है, उसको 21 से कर दो, 21 वन ज़ा 21, 21 वन ज़ा 21, तो कितने कॉलम्स आ जाएंगे, 11 आ जाएंगे लार्ज वाले का। ठीक है, यहाँ पे देखो मार्किंग स्कीम भी लिखी है, इतना करोगे तो एक मार्क्स मिलेगा, इतना करोगे तो आधा मिलेगा, इतना करोगे तो आधा, 2 मार्क्स का ये सवाल है। ठीक है जी, चलो अब इस क्वेश्चन का, इस चैप्टर का एक सबसे बड़ा सवाल 5 मार्क्स का, अभी तक जितने भी सवाल हमने किए हैं स्टैंडर्ड मैथ्स, बेसिक मैथ्स दोनों वालों के लिए थे, लेकिन ये वाला जो सवाल है सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड वाले करेंगे, सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड वाले करेंगे। बेसिक मैथ्स का कोई बच्चा है तो वो वीडियो छोड़ सकता है क्योंकि आखिरी सवाल है, बाकी स्टैंडर्ड वाले यहीं पे रुकेंगे, इस सवाल को करेंगे। Prove that root p plus root q is an irrational number where p and q are prime numbers. या तो वो आपको प्राइम नंबर्स बोलेगा या तो फिर ऐसा भी बोल सकता है कि दोनों के दोनों इरेशनल हैं, रूट पी और रूट क्यू क्या है, इरेशनल है, ऐसा वो बोल सकता है, बोथ आर इरेशनल ऐसा भी बोल सकता है। कुछ भी बोले कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। कैसे करोगे आप बोलोगे, आप बोलोगे क्योंकि इन दोनों को इरेशनल प्रूफ करना है ना, तो आप बोलोगे let under root p plus under root q are rational number. ये क्या है आपके पास, रेशनल नंबर है, दोनों के दोनों रेशनल नंबर। अब अगर ये रेशनल नंबर्स होंगे तो root p plus under root q को मैं पी, ए अपॉन बी की फॉर्म में लिख सकता हूं रेशनल नंबर से। यहां पे a and b are co prime numbers, क्या है, को प्राइम नंबर्स है। ठीक है, अच्छा अब एक चीज को समझो यार, ये कभी भी अगर आपके पास ऐसा कंबाइन कुछ आ जाए ना, स्क्वायर कर देना दोनों तरफ, मतलब अगले स्टेप में हम करते क्या थे, स्क्वायरिंग करते थे ना, तो यहां पे भी मैंने क्या कर दिया, स्क्वायरिंग कर दी, under root p plus under root q, इधर क्या कर दिया मैंने, स्क्वायर कर दिया, तो इधर भी क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा, ए अपॉन बी का होल स्क्वायर। इधर अगर मैं करता हूं अंडर रूट पी का स्क्वायर पी हो जाएगा, अंडर रूट क्यू का स्क्वायर करूंगा क्यू हो जाएगा, plus under root p into under root q is equals to a square upon b square हो जाएगा। तो p plus q plus two under root p into q is equals to a square upon b square हो जाएगा। अब ये p और q दोनों को उधर शिफ्ट कर दो, p और q दोनों को उधर शिफ्ट कर दो, क्योंकि हमें अंडर रूट के अंदर जो टर्म्स है उसको अकेला बनाना होता है। तो ये हो जाएगा आपके पास two under root p into q is equals to a square upon b square minus p minus q। थोड़ा सा सॉल्व करते हैं इसको, थोड़ा सा अगर आप आरएचएस में सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा, एलसीएम आएगा सबका बी स्क्वायर, ये हो जाएगा a square minus b square into p minus b square into q, इतना बच जाएगा।
ठीक है, ये टू यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है, इसको भी इधर भेज दो। तो इसको अगर इधर भेजोगे तो under root p into under root q is equals to, ये टू इधर आ जाएगा तो इधर तो आ जाएगा आपके पास a square minus b square p minus b square q divided by b square और टू भी इधर आ जाएगा। बस इतना कर देना है। इतना करने के बाद आपको एक स्टेटमेंट लिखनी है, क्या कि under root p is an irrational number, irrational number if p is a prime number. अगर p कोई प्राइम नंबर है तो उसका स्क्वायर रूट हमेशा क्या होता है, एक इरेशनल नंबर होता है। उसका स्क्वायर रूट क्या होता है, हमेशा एक इरेशनल नंबर होगा। तो आपको यहां से एक चीज पता चल गई कि यार अंडर रूट पी और under root q prime number है तो ये पूरा का पूरा नंबर क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा। और अगर ये इरेशनल है और इधर आपस में आपको क्या दिया गया है, फ्रैक्शन की फॉर्म में दिया गया है, समथिंग अपॉन समथिंग है ना, कुछ अपॉन कुछ, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। तो ये क्या है आपके पास, फ्रैक्शन है, और फ्रैक्शन क्या होता है, रेशनल नंबर होता है, रेशनल नंबर होता है। तो इसका मतलब क्या है, इरेशनल और रेशनल तो कभी आपस में इक्वल नहीं हो सकते। तो जो भी हमारी अजम्पशन थी वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है हमारे रिजल्ट के साथ, हमारा रिजल्ट गड़बड़ा रहा है। क्यों? क्योंकि हमारी जो अजम्पशन थी वही गलत थी। तो अगर हमारी अजम्पशन गलत होगी कि ये रेशनल नंबर नहीं है तो रेशनल नहीं होगा, तो क्या होगा भैया, इरेशनल होगा, इरेशनल होगा। तो बस सिंपल सा है, बस आखिरी में ये लाइन छाप देना। तो this contradicts our assumption, hence root p plus root q is an irrational number. कुछ नहीं करना है, यहां यहां तक करोगे एक मार्क्स मिलेगा, यहां पे करोगे आधा मार्क्स मिलेगा, इतना करोगे आधा मिलेगा, इतना करोगे एक मार्क्स मिलेगा, इतना लिखोगे एक मार्क्स मिलेगा, इतना लिखोगे एक मार्क्स मिलेगा, पूरे के पूरे पांच नंबर मिल जाएंगे इसमें आपको। ठीक है भैया, चलो। So yes guys, this is all about for this session. बाकी अगर किसी बच्चे को कोई दिक्कत हो तो आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, बट अभी एग्जाम चल रहे हैं, कोशिश करना है कि सोशल मीडिया से थोड़ा दूर रहो, बट डाउट्स वगैरह कुछ हो तो आप लोग पूछ सकते हो, है ना। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है K U L D double E P B underscore zero one. अगर मुझे तुम्हारे सेशन से थोड़ा टाइम मिल जाएगा तो मैं डेफिनेटली बता दूंगा, नहीं मिलेगा तो सो सॉरी। एग्जाम के बाद मुझे फॉलो करना, बहुत अच्छी अच्छी फोटोज डालता रहूंगा वहां मैं तुम्हारे लिए। बाकी ये Vedantu का टेलीग्राम ग्रुप है गाइज, यहाँ पे आपको नोट्स पीडीएफ के फॉर्म में सारा कुछ कंटेंट मिल जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है download daily hand written notes वाला, वो आप जरूर डाउनलोड एक्सेस कर लेना, क्योंकि वहां पे आपके पास सारा कुछ है। और एनसीईआरटी के अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए वो भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में है, है ना, दूसरा वाला लिंक होगा एनसीईआरटी नोट्स वाला। ठीक है, बाकी लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, सब्सक्राइब करते रहो। Thank you so much guys, tata bye bye, see you soon.